नमस्कार दोस्तों, क्या आपको कॉफ़ी पीना पसंद है? क्या आप इंस्टेंट कॉफ़ी पीना पसंद करते हैं? तो आज हम एक ब्रांड को आपके सामने पेश कर रहे हैं, उसका नाम है कॉन्टिनेंटल कॉफ़ी CCL product. कंपनी का शेयर पिछले एक साल में अपने इन्वेस्टर्स को 100 परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दिया है। साथ ही साथ कोविड के बाद से ये कंपनी लगभग 300 परसेंट का रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को दे दिया है। तो पिछले तीन साल में कंपनी तीन गुना हो गई है और अभी भी इसमें ग्रोइंग के चांस लगातार बने हुए हैं। तो आइए देखते हैं कंपनी में क्या है। सबसे पहले हम उसके ब्रांड की बात करते हैं तो कंपनी कॉफ़ी बेचती है और किस टाइप की कॉफ़ी कंपनी बेचती है तो कॉफ़ी जो है, ये कंपनी जो है वो इंस्टेंट कॉफ़ी बेचती है, प्रोसेसिंग करती है, एक्सपोर्ट करती है इंस्टेंट कॉफ़ी को। कंपनी इंस्टेंट कॉफ़ी के अगर हम यहाँ प्रोडक्ट देखें तो कॉन्टिनेंटल के एक्स्ट्रा स्पेशल और कॉन्टिनेंटल स्ट्रॉन्ग करके आता है। इनके पास अगर हम प्रीमियम कॉफ़ी देखें तो जो फ्रीज्ड ड्राइड कॉफ़ी होती है, डिकैफ कॉफ़ी होती है, वो ये सेल करते हैं। Roasted and ground coffee company जो मालगुड़ी के नाम से होता है, उससे ये नाम से कंपनी अपने प्रोडक्ट को सेल करती है। प्री मिक्स कॉफ़ी में भी इनके पास बहुत सारे प्रोडक्ट है और इनके पास फ्लेवर्ड कॉफ़ी जैसे हेजलनट का फ्लेवर्ड कॉफ़ी है। तो आप देख सकते हैं कि कंपनी केवल और केवल इंस्टेंट कॉफ़ी को ये कंपनी क्या करती है, प्रोडक्शन भी करती है, प्रोसेसिंग भी करती है और एक्सपोर्ट भी करती है। इनका बिजनेस केवल इंडिया में नहीं, पूरे के पूरे वर्ल्ड में फैला हुआ है। अब हम बात करते हैं CCL प्रोडक्ट इंडिया के बारे में। अगर हम इसके डाटा को देखें, साथ पहले हम इसके चार्ट पे आते हैं। अगर आप इसका चार्ट देखेंगे और चार्ट एनालिसिस करेंगे तो आप देख रहे हैं कि कंपनी पिछले एक साल में, अगर हम यहाँ से मई 2022 की बात करें जो अभी टाइम चल रहा है, तो यहाँ पे मई 2020 से लेकर मई 22 से 23 के बीच में कंपनी 100 परसेंट का प्रॉफिट जनरेट करके अपने, अपने इन्वेस्टर्स को दी हुई है। साथ ही साथ अगर हम कोविड के टाइम की बात करें तो कोविड के टाइम पीरियड से लेकर अभी तक कंपनी लगभग साढ़े तीन सौ परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दे दी है। तो यानी अगर आप देखेंगे तो कंपनी थ्री इयर्स में 300 से ऊपर का परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दे दी है। तो ऐसा क्या हुआ था उस टाइम पे कंपनी कितना तेजी से ग्रो हुई है? सबसे बड़ी बात है कंपनी ने ह्यूज कैपेक्स किया था। अगर हम यहाँ पे कैपेक्स वाली कैटेगरी में आते हैं तो आपको मैं एक चीज़ दिखाना चाहूंगा कि उस टाइम पे कंपनी ने इतना कैपेक्स किया हुआ था कि कंपनी अपने फिक्स एसेट से ज़्यादा कैपेक्स की होती। इसीलिए मैं बार बार अपने वीडियो में कैपेक्स पे ज़्यादा जोर देता हूँ कि अगर कोई कंपनी है जो तीन सौ इकहत्तर करोड़ की और कंपनी ने 226 करोड़ का 2018 में कैपेक्स किया हुआ था, 338 करोड़ की कंपनी 424 करोड़ का कैपेक्स, फिर 100 करोड़ का, एक सौ उनचास, एक सौ साठ और अभी चौवन करोड़ का कैपेक्स है। तो कंपनी लगातार इन्वेस्टमेंट करती जा रही है, अपने प्रोडक्ट को बढ़ाती जा रही है, अपने जो फैसिलिटीज है उसको बढ़ाती जा रही है, जिसकी वजह से उसके शेयर प्राइस में भी ग्रो देखने को मिल रहा है। कंपनी का अगर हम यहाँ पे शेयर प्राइस देखें तो 10 साल में 36 परसेंट के रेट से ग्रो हुआ है, पिछले 5 साल में 18 परसेंट के, 3 साल में 42 और पिछले एक साल में कंपनी ने 75 परसेंट के रेट से ग्रो किया। कंपाउंडेड सेल्स भी पिछले 5 साल का देखेंगे तो 13 परसेंट और 3 साल का 22 परसेंट है।
सेल्स ग्रोथ भी देखेंगे, अगर आप यहाँ पे कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ भी देखेंगे तो टी टी ट्वेल्व मंथ में 32% का और 10 ईयर्स में 19% का है। रिटर्न ऑन इक्विटी भी पिछले 10 साल का 20% है और लास्ट ईयर भी 20% है। आप यहाँ पे कंपनी का रिजर्व भी देखेंगे तो जो कंपनी 2017-18 में केवल 700 करोड़ का रिजर्व रखती थी, वो 2023 तक जाते जाते 1400 करोड़ का रिजर्व हो चुका है। कंपनी के पास थोड़े कर्जे भी बढ़ रहे हैं क्योंकि कंपनी कैपेक्स कर रही है, तो ये थोड़ा सा जाहिर है कि कंपनी के पास कैपेक्स बढ़ेंगे, लेकिन उस कैपेक्स से परेशान नहीं होना। कंपनी अभी भी छोटे मार्केट कैप के केवल 8000 करोड़ का मार्केट कैप है और जिस हिसाब से कॉफी का बिजनेस चल रहा है, मेरे को लगता है कंपनी का मार्केट कैप 8000 से 80,000 करोड़ का भी देखने को मिल सकता है आने वाले 10 सालों में। और अगर कंपनी का मार्केट कैप 80,000 करोड़ होता है तो share price यहां से भी आपको 100 टाइम्स का रिटर्न जनरेट करके दे सकता है। कंपनी जब से लिस्ट हुई है अपने इन्वेस्टर्स को अच्छा खासा पैसा बना के दी है। काफी पुरानी कंपनी आप देख सकते हैं, 2003-4 की लिस्टेड कंपनी है और वहां से यहां तक के बाद में बात करें तो कंपनी अपने इन्वेस्टर्स को लगभग 68 टाइम्स का रिटर्न जनरेट करके दे चुकी है। लगातार कंपनी ग्रो होती हुई है और अगर हम पिछले 8-10 सालों की बात करें, 10 सालों में कंपनी ने कितना अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न जनरेट करके दिया है, तो पिछले 10 साल में कंपनी 26 गुना रिटर्न जनरेट किया है। तो ऐसे ही छोटी कंपनी जब 10 साल 12 साल हम 5 साल होल्ड करते हैं तभी हम अपने फाइनेंशियल फ्रीडम को जर्नी को फाइंड कर पाएंगे। हम आज खरीद के कल बेच के किसी भी कंपनी में बहुत ज्यादा पैसा नहीं बना पाएंगे। तो हमें किसी कंपनी में पैसा बनाना होगा, अपने फाइनेंशियल फ्रीडम की जर्नी को फाइंड करना होगा, तो हमें बाई एंड होल्ड का जो मेथड है वो अपनाना चाहिए। देखिए उस टाइम पे आपका प्राइस गिरेगा भी, ऐसा नहीं कि जब आप बाई एंड होल्ड करेंगे तो लगातार आप ग्रो ही करेंगे, प्रॉब्लम आती रहती है। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे तो 2017 से लेकर 2020 पिछले 3 साल में कंपनी ने कुछ नहीं किया था और लगभग 60% का रेवेन्यू भी ग्रो हुआ और डाउन हो गया था। तो 60% डाउन हो गया था और 3 साल का टाइम पीरियड भी लगा था। तो आप समझ सकते हैं कितना ह्यूज अपॉर्चुनिटी उस टाइम पे दे रहा था कंपनी की। आप अगर यहाँ पे बाई करते हैं तो आपको तीन साढ़े तीन सौ परसेंट का रिटर्न जनरेट होकर देखने को मिल रहा है। कंपनी का बिजनेस मेरे हिसाब से बहुत बेहतरीन है। कंपनी को कब बाई करना चाहिए, अगर मैं रहता तो इसको कब बाई करता, तो मेरे हिसाब से ये कंपनी बाई करने की सबसे अच्छी रेंज आती जब ये 200 डीएमए के नीचे मिलता। अभी ये काफी ऊपर है, हम यहाँ पे मूविंग एवरेज वाला डाटा लगा रहे हैं और मूविंग एवरेज में हम देख रहे हैं कि ये कंपनी 200 डीएमए के नीचे नहीं है अभी। जब जब कंपनी 200 डीएमए के नीचे आई है अच्छा खासा रिजल्ट भी दी है। जैसे आप ये वाला प्राइस रेंज देख सकते हैं, ये टाइम पीरियड कब है, 2013 का। तो 2013 में कंपनी 200 डीएमए के नीचे आई थी, तो वहां से अगर आप ग्रो देखेंगे तो आप कितना परसेंट का ग्रो कर पाते हैं, तो यहां से अगर आप टॉप देख रहे हैं तो कंपनी 18 गुना हो गई थी। कंपनी का share price यहां से 18 टाइम्स ग्रो हो गया है 4 साल में, यानी अब 4 साल में कंपनी 18 गुना हो चुकी है। मैं कहता हूं कि ठीक है, आप उस गिरावट को निकाल दीजिए, जिसमें एक लंबी गिरावट भी थी, अगर वो हम गिरावट को हटा देते हैं, केवल ग्रोइंग चांस देखते हैं, तो भी कंपनी 2 साल में टेन टाइम्स का ग्रो की थी, यानी 700 डेज में कंपनी 10-11 गुना हो गई थी। वहां से 40% 50% का गिरावट आता है। अगर हम ये गिरावट देखें तो लगभग कितने परसेंट का गिरावट है, लगभग 40% का गिरावट है।
इस 40 परसेंट के गिरावट के बाद हम देखते हैं फिर से हमको ग्रो देखने को मिलता है और वो ग्रो कितना होता है, यहाँ से अगर हम देखें तो 146 परसेंट का ग्रो होता है एक साल के अंदर अंदर। तो आप जब भी देखेंगे तो इस कंपनी में गिरावट, अगर हम कोविड की गिरावट को छोड़ दें तो बाकी हर टाइम पे इस कंपनी का जो गिरावट था वो लगभग 40 परसेंट का गिरावट है। जैसे अभी हाल ही में जो कंपनी गिरी हुई थी तो यहाँ पर अगर हम गिरावट नोटिस करेंगे तो लगभग 40 परसेंट का गिरावट है। तो कंपनी बार बार 40 परसेंट का करेक्शन देती है। तो नेक्स्ट टाइम जब कंपनी 40 परसेंट का करेक्शन देगी और 200 डीएमए के नीचे रहेगी, तब हम इसे अपने वॉच लिस्ट में रखेंगे। अभी अब वॉच लिस्ट में रखेंगे तब हम इसे अपने पोर्टफोलियो में जगह देंगे। अभी केवल हमको इसको अपने वॉच लिस्ट में रखना है कि इतनी बेहतरीन कंपनी जो हमेशा अपने 200 डीएमए पे जब जब आती है तो वो यहाँ से आपको अच्छा खासा रिटर्न जनरेट करके देती है। ग्यारह गुना का रिटर्न जनरेट करके दिया था। फिर से कंपनी जब अपने 200 डीएमए के नीचे आया और इस टाइम पर अगर आप बाई की होते तो अभी कंपनी आपको साढ़े तीन सौ परसेंट का रिटर्न देखते हुए देखने को मिल रही है। ऐसे ही फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर करना नहीं भूलिए। बेल आइकॉन प्रेस करिए। आइए हम देखते हैं इस फंडामेंटल, इसके और फंडामेंटल चीज़ों को देखते हैं। तो कंपनी के पास देखिए डेट 920 करोड़, कंपनी अभी डेट बढ़ा हुआ है, लेकिन मैंने बताया जब कंपनी कैपेक्स करती है तो डेट तो ग्रो होता ही होता है। रोज आ रहा और वही कंपनी का 15 और 19 का चल रहा है, जो कि बहुत अच्छा है। कंपनी का स्टॉक भी 31 का चल रहा है, थोड़ा हाई देखने को मिल रहा है क्योंकि अभी कंपनी ग्रोइंग में है, बहुत ऊपर चली गई है। तो अभी इस कंपनी को अपने पोर्टफोलियो में जगह नहीं देनी चाहिए, अभी आपको केवल वॉच लिस्ट में जगह देनी चाहिए। पोर्टफोलियो में जगह हम लोग कब देंगे, जब कंपनी फोर्टी परसेंट अपने टॉप से डाउन हो और 200 डीएमए के नीचे मिले। ये ध्यान दीजिएगा, 200 डीएमए का अगर नीचे मिलता है तभी हम इसको अपने पोर्टफोलियो में जगह देंगे। अगर हम कंपनी के बिजनेस को और अच्छे समझे तो company spray dried coffee powder बनाती है, कंपनी ड्राइड कॉफी ग्रैनुअल्स बनाती है, फ्रीज ड्राइड कॉफी बनाती है। कंपनी के प्रोडक्ट्स और कैपेक्स हम देखें तो कंपनी का लीडिंग ब्रांड कॉफी है। कंपनी के बिजनेस भी केवल इंडिया बेस्ड नहीं है, कंपनी फॉरेन बेस्ड कंपनी है, पूरे वर्ल्ड में इसकी कॉफी सेल की जाती है। तो मेरे को लगता है कि इस कंपनी को अपने हिसाब से देखना चाहिए और जब कंपनी हमको 200 डीएमए के नीचे मिले तो अब हम इसे अपने पोर्टफोलियो में जगह देनी चाहिए। ऐसे ही फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर करना नहीं भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you, thank you so much.